दोस्तों नमस्कार, कहिए कैसे हैं आप सब। आज के इस स्पेशल एपिसोड में हम लोग सीखेंगे तीस डेली प्रयुक्त होने वाले sentences, वाक्य जो हम डेली दिनचर्या में यूज करते हैं। दोस्तों इसको अगर आप मेमोराइज कर लेते हैं और इसके अकॉर्डिंग और भी sentence बना लेते हैं तो आपकी इंग्लिश बोलने की क्षमता में ज़बरदस्त उछाल आ जाएगा दोस्तों, ठीक है ना। बोले तो रैंकिंग में आ जाएंगे आप, ठीक है। तो लीजिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों अभी तक अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और साथ-साथ दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा, ठीक है ना। और साथ-साथ बेल आइकन दबा देना है ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों शुरू करते हैं। तुम कहाँ से आ रहे हो? Where are you coming from. तुम कितनी बार दिल्ली गए हो? How often have you been to Delhi. वह देखने में कैसी है? What does she look like. मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ? What can I do for you. तुम्हें तो मिठाई अच्छी लगती है ना? You like sweets don't you. कुछ चाय बची है। There is a sorry there is some tea left. उसका एक छोटा सा सुंदर घर है। He has a pretty little house. He has a pretty little house. मैंने बहुत देर पहले चाय पी। I had my tea long ago. इस पुल से बिहार को बहुत लाभ पहुंचा है। This bridge has immensely benefited Bihar. उसने हिम्मत नहीं हारी। He did not lose heart. उस गांव में आग लगी। A fire broke out in that village. A fire broke out in that village. बहुत से पढ़े लिखे लोग देख रहे थे। Many educated persons were watching. लोग भागते रहे। People began to flee away. मैं खाता रहा। I went on eating. वे कहते रहे। They kept on saying. आज सभा होगी। There will be a meeting today. पंखा चल रहा है। The fan is moving. हवा चल रही है। The wind is blowing.
घड़ी चल रही है, द वॉच इज रनिंग। खेल चल रहा है, प्ले इज ऑन। इलाज चल रहा है, तो the treatment is going on. मेरी घड़ी चलती ही नहीं, my watch has stopped working. गाछ में फल लगे हैं, दोस्तों गाछ मीन्स पेड़ होता है, तो गाछ में फल लगे हैं, a tree has borne fruit, a tree has borne fruit. Actually Bihar में काफ़ी लड़के लोग को गाछी बोलते हैं, तो उनको पता ही नहीं है कि पेड़ कभी, तो उनके डाउट क्लियर क्लियर करने के लिए मैंने बताया है गाछ। तो गाछ में फल लगे हैं, a tree has borne fruit. उसे नींद लगी है, he is sleeping, he is feeling sleepy. उसे नींद लगी है, ही इज फीलिंग स्लीपी। उस झोपड़ी में आग लग गई, the hut caught fire, the hut caught fire. लोहे में जंग लगता है, आयरन रस्ट। मुझे चाय की आदत लग गई है, I am addicted to tea, I am addicted to tea. कैसी मुसीबत है, व्हाट अ प्रॉब्लम। मकान किराए पर लगा है, the house has been let out. दरवाजे पर पर्दा लगा है, there is a curtain on the door, there is a curtain on the door. दोस्तों ये पाँच मिनट की वीडियो में आप तीस वर्ड सॉरी तीस sentence अगर आप याद कर लेते हैं तो समझिए लाइफ में आप क्या-क्या कर सकते हैं। तो दोस्तों इस विश्वास के साथ कि आप तीस sentence जो थर्टी sentences है उसको आप मेमोराइज कर लेंगे, है ना। और अभी तक फिर से रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ साथ बेल आइकन दबा दीजिए, और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। और हाँ, वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताना ना भूलें, क्योंकि आपके कमेंट पर ही सारी चीज़ टिका हुआ रहता है और मेरा नेक्स्ट वीडियो का परफॉर्मेंस उसी हिसाब से ग्रो करता है दोस्तों। तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद।